नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Himanshu Chaudhary. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि अगर आपका Flipkart account यानी फ्लिपकार्ट आईडी आपकी बंद हो गई है, inactive हो गई है, तो आप उसको फिर कैसे एक्टिवेट करेंगे। काफ़ी सारी समस्या आपके सामने अगर आ रही है कि भाई आपने जो अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है, अपनी Email आईडी भी डाल दी है, लेकिन उस पर ना तो ओटीपी आ रहा है, ना ही आपको पासवर्ड डालने का कहीं उसमें ऑप्शन दिखाई दे रहा है और लिखा आ रहा है कि आपकी फ्लिपकार्ट आईडी inactive हो चुकी है, यानी कि वो एक तरीके से बंद कर दी गई है। तो उसके काफ़ी सारे कारण हो सकते हैं, उन कारणों के बारे में तो खैर हम बात नहीं करेंगे, लेकिन बात करेंगे कि भाई आप उसको एक्टिव कैसे करा सकते हो। आपने सब कुछ करके देख लिया है, हर तरीके से आपने कोशिश कर ली है, आपने अपनी ईमेल के माध्यम से भी कोशिश कर ली है, अपने मोबाइल नंबर से भी कोशिश कर ली है, लेकिन आपकी जो फ्लिपकार्ट की आईडी है वो एक्टिव नहीं हो पा रही है। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको कुछ सॉल्यूशन बताऊंगा जिससे कि आपकी फ्लिपकार्ट की आईडी दोबारा से एक्टिव हो जाएगी। बहुत ही आसान प्रोसेस है, बस वीडियो में बने रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले थोड़ा सा आपसे निवेदन है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको बेहतरीन डिजिटल जानकारियाँ और अपडेट्स मिलती रहती हैं। तो आइए चलते हैं अपने टॉपिक पर। तो अगर आपकी Email आईडी का ऑप्शन नहीं आ रहा है आपके फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन में और ना ही आपका मोबाइल का ऑप्शन आ रहा है, मतलब ओटीपी का, आपको क्या करना है, आपको अपने किसी दूसरे फ्रेंड की, यानी कि जिसकी आईडी चल रही हो, कोई भी Flipkart account हो, आपके दोस्त का हो, रिलेटिव का हो, परिवार में हो, कोई भी हो, आपको उस आईडी से login कर लेना है। इस तरीके से देख सकते हैं आप, साइड में आपको दिखा भी देता हूं कि आप जब उसमें login करेंगे तो उसमें एक ऑप्शन आएगा कॉन्टैक्ट अस का, ठीक है। कॉन्टैक्ट अस पर आपको जाना है। वहाँ पर आपको क्या करना है, जो मोबाइल नंबर उस बंदे का आपको वहाँ पर मिलेगा जिस एप्लीकेशन से आपने login किया है, तो आपको क्या करना है कि उस नंबर को वहाँ से हटा देना है, ठीक है। आपको अपना वह नंबर डाल देना है जिस नंबर की आपके फ्लिपकार्ट की आईडी बंद हो चुकी है, inactive हो चुकी है, वह मोबाइल नंबर आपको उस पर डालना है, ठीक है। कंफर्म होगी बात। वो डालने के बाद आपको क्या करना है, कॉल अस का उसमें ऑप्शन आएगा, यानी कि आपसे वो कांटेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, तो आपको उस नंबर पर जो है ओके कर देना है। फिर आपके सामने ऑप्शन आएगा कि आप किस भाषा में बात करना चाहते हैं, इंग्लिश या हिंदी। तो आपकी मर्जी है, आप इंग्लिश सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इंग्लिश रहने दीजिए, या अगर आप हिंदी बात करना चाहते हैं तो फिर हिंदी को सेलेक्ट कर लीजिए। अब क्या होगा आगे, आपको क्या करना है, थोड़ी देर वेट करना है। वेट करेंगे, आपका जो नंबर आपने उसमें डाला है अपना, जो जिसकी आईडी आपकी inactive हो चुकी है, उस नंबर पर फ्लिपकार्ट का एक एग्जीक्यूटिव आपके पास कॉल करेगा। आपको उनसे बताना है कि सर मेरी जो फ्लिपकार्ट की आईडी है वो ब्लॉक हो चुकी है और मुझको जो है वो दोबारा से एक्टिव करानी है। तो वह आपसे कुछ सवाल जवाब करेंगे। हो सकता है कि आपकी वो आपको कोई आईडी वगैरह मांगे, जैसा आपका मान लीजिए आधार कार्ड हुआ, पैन कार्ड हुआ, तो यह चीज़ें आपसे मांगी जा सकती हैं, ठीक है। उसके लिए आपको प्रोसेस बता दिया जाएगा कि आप किसी Email आईडी पर अपनी जो आधार कार्ड है या पैन कार्ड है उसको आप दिखाएंगे या जमा करेंगे, अपलोड करेंगे, तब आपकी जो फ्लिपकार्ट की आईडी है वो एक्टिव कर दी जाएगी। दूसरा जो ऑप्शन है दोस्तों वो है ईमेल का। कॉन्टैक्ट अस में ही आपको एक Email आईडी मिल जाती है फ्लिपकार्ट की तरफ से। अगर नहीं मिल पा रही है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उस Email आईडी को डाल दूंगा। आपको क्या करना है, उस Email आईडी पर जो है एक मेल Compose करनी है, यानी कि एक मेल भेजनी है। उसमें आपको क्या लिखना है, उसमें आपको लिखना है डियर सर या मैडम, ऑब्लिक करके आप लिख सकते हैं, और नीचे लिख देना, जैसे अगर आप नहीं लिख पाएंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिख दूंगा। उसमें आपको लिख देना है कि डियर सर ऑब्लिक मैडम, My Flipkart account is now inactive, please activate my account. ठीक है, इतना आपको लिख देना है, नीचे With Regards कर देना है, अपना जो है आपको मोबाइल नंबर डाल देना है, अपनी जो है आपको Email आईडी डाल देनी है। अगर आपको पता है कि आपका जो फ्लिपकार्ट का अकाउंट है वो किस वजह से बंद हुआ है तो आप उस कारण को भी अपनी ईमेल में डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है तो आप कोई बात, तो उसमें आप लिख देना कि मुझे जानकारी नहीं है कि किस कारण से मेरी आईडी को बंद किया गया है। तो यह दोस्तों दोनों ऑप्शन है और दोनों ऑप्शन से ही आपकी जो फ्लिपकार्ट की आईडी है वो दोबारा से एक्टिवेट हो जाएगी। अगर फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है, आपका अकाउंट inactive ही रहता है, एक्टिव नहीं हो पा रहा है, तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं कोशिश करूंगा आपकी उस समस्या का समाधान करने की। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल लगी है, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मैं हूँ आपका दोस्त Himanshu Chaudhary, फिर मिलूंगा किसी और बेहतरीन अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।